बाइक पर सवार परिवार के पांस सदस्वी की परिविरी तिशा से आ रही कार से भहिंका टककर में दो लोग की मोके पर ही मोत हो गई जबके तीन लोग गंभी रूप से घायल हो गए हैं टककर इतनी जबर्दस थी के कार का अगला हिस्सा बुरी तरह च्छती ग्रस्त हो गया है बाइक सवार कई फुट हवा में उच्छल कर जागी रे मोके पर सियो और एसो चोवेपुर ने पहुंचकर घायलों को अस्पाताल पहुचाया यह एकसिडेंट चोवेपुर थाना च्छेतर के पुनियारी गाउं के पास वारानसी गाज़ेपुर हाइवे पर हुआ आपको बता दें इस संबन में पिरता दर्शी आनिल कुमार ने बताया कि एक बाइक पर पांच लोग सवार थे और उसी समय विप्रीत दि हुई है वहीं इस संबन में मौके पर पहुचे सियो सुरेंदर नात यादव ने बताया कि एक बाइक पर पहाडियां के रहने वाले आशीश अपने परिवार के साथ चोवेपुर आ रहे थे उसी समय तेज रफ्तार टाटा जेस्ट कार जो विप्रीत दिशा से आ रही थी उससे जोड़दा टकर हो गई जिससे मौके पर ही आशीश की पत्नी सोनी और महिमा की मौत हो गई वहीं तीन लोगों को गंबीर हालत में अस्पताल भेजा गया है उन्होंने बताया कि एक बच्ची खुशी बारा साल सोनम की और आशीश घायल है पुलिस के अनुसार कार फरार हैं टकर के बाद से उनकी तलाश की जा रही है वारणशी से जुनेत खान लाइब अभी तक सर किसरी घटावी क्या है इसमें एक मोटर साइकल पर यह है ही रो में की मोटर साइकल भी पहड़िया के रहने वाले हैं आशीश अपने परिवार के साथ निजा रहे हैं दे चोवेपूर की तरफ उसमें आपने सामने की टकर हो जाने की वज़े से आंदर इस पार्ट इसमे पर ही लोगो को अस्पताल पेजा गया तो यह अब फॉल्व फिया जा रहा है जो कार है वो गाजेपूर की तरफ से उल्टे लेंग से आ रहे हैं अब यह चुकि का प्रोजेक्ट चल रहा है इसके इसमें रहे हैं इसके भी मैं दिक ता हूँ कि किस वज़े से यह एक ही ले लोग घाल है इंग इस्तनान करी अभी चीज अब सुकी सभी जो भी सवारते हो घाल हो गया तो बताने पाया और अब इस चीज क्या पता किया जा रहा है कि यह मंदिर जार तकर वे कार सवार में जो लगत रुख तो लोगत रहा है